नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी यादव वक्त हो चुका है आपको बता दें कि देश में होली की धुम है लोग इस दिन सब कुछ भूल कर होली के रंग में रंगते नजर आ रहे हैं होली में डूबे लोग एक दूसरे पर रंगों की बरसात कर रहे हैं इस रंगों की बरसात में रंग गुलाल अभीर अगर गलती से भी आपकी आँखों में चला जाए तो रंग में भंग जैसा काम हो जाएगा इस दिये होली के रंग में खेलते वक्त जरासी भी लापरवाही नाग बढ़ते बलकि सावधानी के साथ इस होली का लुथ उठाई देखे हमारी ये खास रिपोर्ट होली खेलते समझ संग्लासिस का करे इस्तिमाल आखों में पहने लेंस होली का तेवहार खुशियों का तेवहार होता है लोग इस दिन गिले शिक्वे भूल कर एक दूसरे के साथ जम कर होली खेलते हैं और कभी-कभी तो लोग अचानक रंग लगा देते हैं तो होली खेलते समय बहुत ही ध्यान देने की जरूरत होती है कि रंग, गुलाल हमारी आँखों में न जाए इसलिए हमें अपनी आँखों पर संग्लासिस का इस्तिमाल करना चाहिए सबसे अच्छा तरीका है आँखों को बचाने के लिए आप लेंस का प्रियोग कर सकते हैं इस लेंस को होली खेलने के बाद आसानी से फेका जा सकता है आप अपनी करीबी आप्डिकल दुकानों से इसे आसानी से खरीच सकते हैं आँखों के चारो और कोल्ड क्रीम का प्रियोग करें कोल्ड क्रीम आँखों को होली के रंगों से प्रोटेक्ट करने का काम करती है होली खेलने से पहले अपनी आँखों के आसपास नेचर नारियल तेल से मालिस करें क्रीम की तरह ही नारियल तेल भी रंगों को आपकी आँखों में जाने से रोकेगा आँखों के आसपास एरिया में लगाएं सरसों का तेल आँख में रंग जाने से बहुत से लोग आँखों मसलने लगते हैं जिसकी वज़ा से रंग पूरी तरह आँख में फैल जाता है इतना ही नहीं आँखों में इससे एलर्जी बढ़ सकती है आपको अपनी आपको ध्यान में रख कर कॉटन लेकर आँखों से रंग को धीरे धीरे साप करना चाहिए कुछ लोगों को आँखों में जलन की समस्या होती है इससे बचने के लिए लोग आँखों में पानी की छीटे मारते हैं जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए इससे आँखों में तकलीफ बढ़ सकती है और ज्यादा तकलीफ हो तो डाक्टर से सला ले लोगों को ध्यान देनी की जरूरत है कि रंग आँखों में न चला जाए इसके लिए हमें अपनी आँखों के आसपास एरिया में सरसु कतेल या कुछ चिकना पदात लगाना चाहिए ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आँखों के पास रंग को चुड़ाने में मदद मिलेगी हमारी इस खास रिपोर्ट में बस अतना ही देश जुनिया की तमाम खबरों के ले देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुकार